हेलो गुड इवनिंग तो आज linear equations in two variable chapter he continue हो रहा है। पिछली वीडियो में हमने ये बताया था कि सब्स्टिट्यूशन मेथड को कैसे अप्लाई करते हैं सॉल्व करने के लिए। और इस वीडियो में आज हम लोग सीखेंगे कि एलिमिनेशन मेथड को कैसे अप्लाई किया जाता है क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। तो let us start. तो एलिमिनेशन मेथड क्या होता है और इसको हम कैसे अप्लाई करेंगे अपने क्वेश्चंस में सॉल्व करने के लिए। बहुत इजी मेथड होता है, ज़्यादातर हम एलिमिनेशन मेथड लगा देते हैं क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। तो let us start. <clears throat> पहला इक्वेशन हमारे पास है x plus y is equal to five, ये फर्स्ट इक्वेशन है। और दूसरा इक्वेशन हमारे पास है two x minus three y is equal to four, ये सेकेंड इक्वेशन है। तो एलिमिनेशन मेथड का मतलब क्या होता है, इसका लॉजिक क्या होता है कि इसमें दो कंडीशन होनी चाहिए। एलिमिनेशन का मतलब होता है एलिमिनेट करना, हम या तो x को या तो हम y को किसी भी एक वैल्यू को एलिमिनेट करेंगे। एलिमिनेट करने की दो कंडीशन होती है। पहली कंडीशन ये होती है कि दोनों की जो वैल्यूज हैं, जो वैल्यूज हैं वो सेम रहेंगी, वैल्यूज आर सेम। अगर वैल्यूज सेम है तो आसानी से वो कैंसिल आउट हो जाएंगी। दूसरा कंडीशन कैंसिल आउट करने के लिए कि साइन जो है वो अपोजिट होने चाहिए, साइन अपोजिट। तो ये दो कंडीशन है, इस दो कंडीशन को यूज करके हम एलिमिनेशन मेथड को सॉल्व करेंगे कि साइन अपोजिट हो और वैल्यूज क्या हो, सेम हो। तो हमें एलिमिनेट करने के लिए दो कंडीशन रहेंगी। अगर ये दो कंडीशन नहीं है तो हम बना लेंगे, अगर है तो कोई बात नहीं। Let us see. पहला इक्वेशन है x plus y is equal to five and two x minus three y is equal to four. तो हम क्या करें, y को एलिमिनेट करें बिकॉज इसके पास प्लस साइन है, इसके पास माइनस साइन है, लेकिन वैल्यू सेम नहीं है बिकॉज इसके पास थ्री वाई है, इसके पास सिर्फ y है। तो हम क्या करेंगे, पहले इक्वेशन को इसको थ्री वाई बनाएंगे, उसके लिए हमको इस फर्स्ट इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तब थ्री से मल्टीप्लाई पूरे इक्वेशन को करेंगे तो y की जगह भी थ्री आ जाएगा। तो करते हैं सॉल्व, तो ये हो जाएगा three x plus three y is equal to fifteen. हमने मल्टीप्लाई किया और इसे हम कुछ नहीं कर रहे हैं, इसे हम ऐसी कॉपी करेंगे two x minus three y is equal to four. Next slide में कर दे रहे हैं, मे भी आपको प्रॉब्लम हो देखने में। तो three x plus three y is equal to fifteen, यही हमने मल्टीप्लाई किया थ्री से, और ये है two x minus three y is equal to four को वैसे ही कॉपी करेंगे, two x minus three y is equal to four. अब अब देखते हैं यहाँ पे प्लस थ्री वाई और माइनस थ्री वाई तो आसानी से यहाँ एलिमिनेट हो गया, तो two x plus three x हो गया फाइव एक्स, और फिफ्टीन प्लस फोर हो गया यहाँ पे हमारे पास नाइनटीन। तो हमारे पास जो x की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी नाइनटीन अपॉन फाइव। देख लें हमारे पास सही है, x plus y is equal to five था और two x minus three y is equal to four था। तो हमने क्या किया, यहाँ से पहले हमने क्या किया है, एलिमिनेट किया है, ठीक है, y को एलिमिनेट कर लिया है और यहाँ से हमें क्या मिल गई है, वैल्यूज मिल गई हैं। X की वैल्यू आ गई नाइनटीन अपॉन फाइव। अब यही x की वैल्यू हम या तो इक्वेशन नंबर वन में या तो इक्वेशन नंबर टू में कहीं पर भी इंसर्ट कर देते हैं। फर्स्ट इक्वेशन में ही कर देते हैं x plus y is equal to five. तो x plus y is equal to five, इसमें इंसर्ट करेंगे x की value nineteen upon five plus y is equal to five, तो y की वैल्यू हो जाएगी five minus nineteen upon five. LCM ले लेते हैं यहाँ पे, एलसीएम हमारे पास हो जाएगा फाइव, ये हो जाएगी value twenty five minus nineteen और ये वैल्यू यहाँ से आ जाएगी सिक्स अपॉन फाइव। तो y की वैल्यू आ गई सिक्स अपॉन फाइव, एक्स की वैल्यू आ गई नाइनटीन अपॉन फाइव। तो यही मेथड होता है एलिमिनेशन मेथड, कि हम एक वैल्यू को एलिमिनेट करते हैं साइन अपोजिट बना के और वैल्यूज को सेम करके। एक एक क्वेश्चन और इस पर डिस्कस कर दे रहे हैं, क्लियर हो जाएगा। दिया हुआ है two x plus y is equal to five और दिया हुआ है three x plus two y is equal to eight. अब इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। हमने हमने क्या कहा था, हम y को अगर एलिमिनेट करें तो y के पास टू नहीं है, इसके पास टू है, तो हम पहले वाले इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दें तो इक्वेशन हो जाएगा four x plus two y is equal to ten. Second equation को तो हम कुछ नहीं करेंगे बिकॉज हमारे पास ऑलरेडी टू वाई है, लेकिन हमारे पास यहाँ पे साइन नहीं से, सेम है। साइन सेम कर, साइन मतलब अब सेम है, अपोजिट नहीं है। अपोजिट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सभी के साइन को चेंज करना पड़ेगा। नीचे वाला जो इक्वेशन है सबके साइन को चेंज करें, तो इसके पास प्लस साइन है तो साइन माइनस आ जाएगा, प्लस से यहाँ भी माइनस हो जाएगा, प्लस से यहाँ भी माइनस, यानी कि हमें सबके साइन को क्या करना है, चेंज कर देना है। अब plus two y minus two y cancel out, four x minus three x, x हो गया, टेन माइनस एट हमारे पास टू हो गया। तो पहला आंसर आ गया एक्स की वैल्यू टू। वाई निकालने के लिए इक्वेशन नंबर वन या इक्वेशन नंबर टू कहीं पे भी इंसर्ट कर दें, तो यहां से कैलकुलेट करेंगे two into two plus y is equal to five, तो टू इंटू टू हो गया four plus y is equal to five, और y की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी फाइव माइनस फोर और y की वैल्यू हो जाएगी वन। तो y हमारे पास आ गया वन और x हमारे पास आ गया टू। तो यही मेथड होता है एलिमिनेशन मेथड को सॉल्व करने के लिए। मैंने अपने पिछले वीडियो में सब्स्टिट्यूशन मेथड बताया, इस वीडियो में एलिमिनेशन बताया, आगे वाली वीडियो में क्रॉस मल्टीप्लिकेशन भी बताएंगे और फिर सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, वर्ड प्रॉब्लम्स भी सॉल्व करेंगे। ये बस शॉर्ट वीडियो है आपके समझने के लिए कि आप समझ जाएं कि मेथड्स कैसे अप्लाई करते हैं क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। जब हम लोग आगे के लेक्चर्स में आएंगे तो और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो बोर्ड लेवल के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है उसे लेके आएंगे। तो आज के लिए हम यहीं पे वीडियो को ओवर करते हैं। एक बार आप वीडियो को ज़रूर देखना, लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, मोटिवेशन भी मिलती है इससे। तो आज के लिए सबको थैंक यू, और नेक्स्ट वीडियो में अपने अलग मेथड के साथ यहाँ पे अपलोड किया जाएगा। Thank you.